एक वीडियो मैंने चीरे के ऊपर बनाई थी कि नॉर्मल डिलीवरी में ये चीरा क्यों लगाया जाता है और कब लगाया जाता है, किन परिस्थितियों में लगाया जाता है। तो उसी वीडियो के नीचे कमेंट आया था कि आपको ये दर्द कितना ज़्यादा लगता है, कैसे इसको आप हील कर सकते हैं। तो बहुत सारी बातें हैं चीरे को लेके, तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे स्वागत है। तो ये नॉर्मल डिलीवरी के समय चीरा क्यों लगाया जाता है? देखिए, नॉर्मल डिलीवरी के समय चीरा उन महिलाओं को लगता है जिनकी जो पेरिनियम मसल्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा टाइट हैं, या फिर यूँ कहें कि उनके प्राइवेट पार्ट के एरिया में लचीलापन अच्छी तरह से नहीं है, तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। दूसरी कंडीशन तब देखी जाती है कि जब अगर बच्चे का सर जो हेड सरकमफेरेंस होता है, जिसकी जो एचसी की जो वैल्यू है, बहुत सारे बच्चों का आपने देखा होगा कि नॉर्मल से उनका सर थोड़ा सा बड़ा होता है। तो जिन बच्चों का सर अगर बड़ा होता है, ऐसे केस में भी चीरा लगाने का एक ऑप्शन दिया जाता है। जो डॉक्टर्स होती हैं वो क्विक डिसीजन लेती हैं और तुरंत से चीरा लगा दी जाती है। तो ये चीरा किन महिलाओं को लगता है? ये दो ही परिस्थिति में लगता है, या तो आपकी वजाइनल मसल टाइट है या फिर बच्चे का सर बड़ा है। तो ये चीरा डिपेंड करता है कि आपको कितना लगना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि चीरा कई बार हल्का सा भी कट होता है, क्योंकि अगर हल्के कट से अगर बच्चे का सर आउट हो जाए तो फिर डॉक्टर आपको बड़े चीरे क्यों देंगी? सिंपल सी बात है कि आपको हल्के चीरे यानी कि सिर्फ दो या तीन टाँकों से भी आपका काम हो सकता है। लेकिन कई बार मसल्स काफ़ी अगर टाइट होती हैं, अगर फर्स्ट डिलीवरी है, मसल्स काफ़ी टाइट हैं, बच्चे का सर एक्सपेक्टेडली ज़्यादा बड़ा है, तो ऐसे केस में आपको चीरा ज़्यादा भी लग सकता है। तो ऐसे केस में जब चीरा ज़्यादा लगता है तो आपको जो टाँके दिए जाते हैं वो सात से आठ या मैक्सिमम दस टाँके हो सकते हैं। तो वो बिल्कुल नॉर्मल होती हैं, एक नॉर्मल डिलीवरी का पार्ट होता है। एपिजियोटॉमी जिसको बोलते हैं, इसे चीरे को कहते हैं एपिजियोटॉमी। तो आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि जो आप पेन से गुजर रहे होते हैं उसमें आपको चीरे का पेन नहीं महसूस होता है। वो इसलिए भी महसूस नहीं होता है क्योंकि आपका जब चीरा लगाया जाता है उसके पहले आपको एनेस्थीसिया दिया जाता है। एक सुई को इंसर्ट करके वहाँ के जो एरिया होती है उसको सुन की जाती है, उसके बाद आपको कट लगाया जाता है। और जब बेबी की डिलीवरी हो जाती है तो देखा जाता है कि कितने दूर तक चीरा लगा है, किस तरह से लगा है, उसके बाद वो उसकी सिलाई करते हैं। सिलाई करते वक्त जो कुछ ऐसे टाँकों का इस्तेमाल आजकल होता है जिसमें कि वो खुद ब खुद वो डिज़ोल्व हो जाते हैं, उसके बाद टाँके कटाने वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन आपको फॉलोअप के लिए जो आपके डॉक्टर्स आपको एक हफ्ते के बाद बुलाती हैं, आपको ज़रूर जाना चाहिए, देखना चाहिए कि आपके टाँकों का इस समय स्थिति क्या है, तो अपने डॉक्टर को दिखाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जब भी अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो या फिर सी सेक्शन हो, डॉक्टर जब भी अगर आपको फॉलोअप के लिए बुलाती हैं आपकी डिलीवरी के बाद, आपको जाना ही चाहिए ये पता करने के लिए कि आपके टाँकों की अभी स्थिति क्या है, तो एक बार उनको चेक ज़रूर करा लीजिए। अगर कुछ मन में डाउट आता है तो उस समय वो एक सही टाइम होता है जिस समय आप अपनी डॉक्टर से पूछ पाते हैं, क्योंकि एक हफ्ते के अंदर जो भी आपकी रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, मान लीजिए बेबी को रिलेटेड प्रॉब्लम है, या फिर आपकी गायनी प्रॉब्लम है, तो आपके पास एक सही समय होता है जिस समय आप अपनी सारी बातें खुल के उनके सामने करते हैं। तो ऐसे केस में आपको डॉक्टर से कुछ भी बातें नहीं छुपानी चाहिए। लेकिन उन टीकों का किस तरह से आप ख्याल रख सकते हैं, आप टांकों को कैसे आप हील कर सकते हैं जल्दी से जल्दी सात दिन के अंदर, उसके लिए सेपरेटली मैंने एक चैनल पे अपनी वीडियो अपलोड किया हुआ है, जिसका इस्तेमाल करके आप सात से आठ दिन के अंदर भी अपने टांकों को हील कर सकते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, जाके क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा। मुझे लगता है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और टांकों से डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये नॉर्मल डिलीवरी का पार्ट है। नॉर्मल डिलीवरी आपकी हुई है, बहुत ज़्यादा मुबारक हो कि आप नॉर्मल डिलीवरी हुई है आपकी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि नॉर्मल डिलीवरी के लिए तरसते हैं, लेकिन उनको सी सेक्शन हो जाता है और सी सेक्शन उतना अच्छा नहीं होता है। यकीन मानिए दोस्तों, ये लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है। तो आपको अगर नॉर्मल डिलीवरी हुई है तो आप सिर्फ अपने बच्चे का ध्यान रखिए, टांकों का ध्यान रखिए, क्योंकि ये जो शरीर की जो कटिंग है ना, वो जल्दी से जल्दी हील हो जाती है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म पे अगर आप किसी बीमारी से ग्रसित हो जाए, जो कि सी सेक्शन के बाद अक्सर महिलाओं को देखने के लिए मिलती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा तकलीफदायक होती है। तो आपको चीरों को देख के या फिर उनको सोच के बिल्कुल भी नहीं घबराना चाहिए। ये बस सिंपल सा पार्ट है, आपको हल्का सा दर्द होगा, जो भी आपकी नॉर्मल डिलीवरी का पेन होता है, और सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्शन, और वो तेज़ कॉन्ट्रैक्शन सिर्फ उसी वक्त आपको पुश करना है। पुश करने के बाद आपकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो सकती है। अब ये कहिएगा कि पुश करने का क्या-क्या तरीका होगा, उसके लिए भी सेपरेटली मैंने वीडियो बनाए हैं, तो यहाँ पर दोनों वीडियो की लिंक डाल दूंगी कि आप टांकों का कैसे ख्याल रख सकते हैं। दूसरी वीडियो डालूंगी कि आपको किस तरह से पुश करना चाहिए जिससे कि काफ़ी आसानी से आपकी नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल हो सकती है। तो ये दोनों वीडियो को देखना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Twins My World Care.